अगर आपको कहा जाए कि अपनी जिन्दगी में पीछे लोटो और याद करने की कोशिश करो कि आपकी जिन्दगी में क्या क्या हुआ है तो पांच साल तक और मैक्सिमुम चार साल तक जो आपके साथ हुआ है उसको आप आसाने से याद कर लोगे यानि चार साल से आगे की आपकी जिन्दगी में क्या हुआ है वो आपको याद होगा आप जो डालेंगे तो आपको आपकी कुछ घटना है आपके सामने आ जाएंगी लेकिन चार साल से पहले की किसी को कुछ याद नहीं है ऐसा क्यों है? क्या आपके साथ कुछ हुआ नहीं था? क्या आपने कुछ छुआ नहीं था? क्या आपने कुछ सुना नहीं था? क्या आपने कुछ देखा नहीं था? क्या आपने कुछ फील नहीं किया था? और क्या वो आपके माइंड में स्टोर्ड है या नहीं है? वो दीरे जैसे अपने जीवन में आगे बढ़ता है तो दुखों को ड्रॉप करना शुरू कर देता है इसलिए आप किसी बुड़े से पूछोगे वो कहेगा बच्पन सबसे अच्छा था लेकिन आज कल के बच्चे जल्दी से जल्दी बढ़ा होना चाहते हैं कुछ ने कुछ तो दिक्कत है ना आप किसी जवान से पूछो वो ये कह सकता है कि यार पास्ट में बहुत सुख था आज दी नहीं हैं दस साल के बाद वो बोलेगा कि आज के टाइम पर बहुत सुख था यानि कि पास्ट में सुख था लेकिन आज के टाइम पर मैं सुखी नहीं हूँ ऐसा क्यों है ऐसी सोच क्यों है कि हर बच्चा जल्दी से जल्दी बड़ा होना चाहता है और बूड़ा हमेशा यह कहता है कि बच्चपन सबसे सुंदर था इसके पिछे रीजन सर्फ इतना है जीन प्याजे कहते हैं कि मनुष्य की लाइफ में जो दुखद घटनाई होती है उनको वो भूल जाता है और जो सुखद घटनाई होती है उनको याद रखता है इसलिए जब आप अपने पास्ट में जागते हो तो आपको मीठी मीठी यादे तो याद रह जाती है लेकिन उस वक्त का जो संघर्ष है वो आपको याद नहीं रहता इसलिए जो शुरुवात के चार वर्ष होती है उसमें बच्चा सेल्फ डिपेंडेंट नहीं होता वो उसके लिए बहुत दैनीय स्थिती होती है मम्मी पापा के कहने से खाना पीना उठना बैटना वो दूसरों के उपर पूरी तरीके से डिपेंडेंट है वो इतना दुखद समय होता है बच्चे के लिए कि उस समय पर जो बच्चे के साथ हुआ है वो याद रखने योग यही नहीं है यानि पापा ने डाट दिया तो रोने लग गया आप ना हिल सकते हैं ना डुल सकते हैं ना अपनी मर्जे से कहीं जा सकते हैं सबकुछ आप जो है दूसरों के उपर डिपेंडेंट है हर किसी तरीके से तो शुरुवात के चार वर्ष के अंदर जो मैमरी बनती है उसके अंदर पेन बहुत जागा चुपा रहता है और आप उसको भूल जाते हैं इसलिए जीन प्याजे ने इसे कहा ड्रोपिंग ओफ सैडनेस यानि कि जैसे जैसे विक्ति अपने जीवन में आगे बढ़ता है तो दुखत गटनाओं को भूल जाता है लेकिन सुखत गटनाओं उसके मस्तिष के अंदर चाप छोड़ जाती है चार-पांथ साल के बाद बच्चा थोड़ा डिपेंडेंट होता है हिलडू सकता है अपनी मर्जी से कुछ कर सकता है तो उसकी यादें आपके माइंड में स्टोर रहेंगे लेकिन चार साल से पहले पापा ने आँखे दिखा दी तो डाट दिया ला-दा आफ आपके साथ की आमिशंग छ्राण का आपके साह abbiamo विज्ञान-विज्ञान-विडियो और उकर ऑपाट क fís करें